रनवीर सिंग है जौन इब्राहम के साथ बॉक्स ओफिस पर भिड़ने को तयार स्वागत है आप सभी का बॉलिविट स्पाय में और मैं हूँ आपके साथ रोशनी वेल जहां रनवीर सिंग की अपकमिंग फिल्म 83 दा फिल्म की बात नहीं कर रही हूँ उनकी दूसरी फिल्म जैईश पाय जोरदार इसकी ऑफिशल अनाउंसमेंट आज कर दी गई है जहां यह फिल्म 2nd October 2020 को बड़े परदे पर रिलीज होने वाली है और इस फिल्म में जहां रनवीर सिंग एर गुजराती भाय के किरदार में नजर आने वाले हैं एक एजन्ट बने हुए जो स्तौक ब्रोकिंग में काम करते हैं और किस तरह से वो ओवर्टेक करते हैं? कितने पैसी कमाते हैं? क्या कुछ होता है इस फिल्म में वह देखना होगा बेहत इंट्रेस्टिंग हाला कि इस फिल्म में अर्जुन रेडी फेम शालेनी पांडे इस फिल्म में रनवीर सिंग के साथ नजर आने वाली है और इस फिल्म का सबसे बड़ा क्लाश होने वाला है जॉन इब्राहिम की फिल्म सत्यमेव जयते 2 के साथ जहां पिछले दिनों मेकरस ने ये कनफर्म किया था कि ये फिल्म 2nd October को बड़े परदे पर रिलीस होने वारी है जॉन इब्राहिम पहले भी इस तरह की फिल्म लेकर आ चुके है जो कि सत्यमेव जयते रही वैल ये फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर जहां अच्छा बिजनिस तो किया ही और जो स्टोरी लाइन थी वो भी काफी जादी अप्रीशेट की गई वैल इसी के चलते जॉन इब्राहिम अब दूसरी पार्ट भी लेकर आ गए है और बॉक्स ओफिस पर क्या कुछ होगा अंजाब क्योंकि रनवीर सिंगी बहुत ही अलग कॉंसेट लेकर आ रहे है वही जॉन इब्राहिम एक अलग स्टोरी लेकर आ रहे है अपने फिल्म सत्यमेव जयते टू के साथ तो क्या हाल होगा बॉक्स ओफिस का कितना इंपक कर पाएगी ये दोनों फिल्म में एक दूसरे को ये सारा कुछ ये तो वक्ती बताएगा फिल्हाल के लिए आप हमें कॉमें सेक्षिन में जरूर बताएगे कि दोनों ही फिल्मों को लेकर एक साथ क्लाश होने पर आप है कितने जादे एकसाइटेड आपकी क्या कुछ है उमीदे बॉक्स ओफिस पर क्या होगा सर हमें कॉमेंस के जरीए जरूर बताएगे और हमारे चानल बॉलिवोड स्पाई के साथ बने रहिए